नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sarkari Naukri Alerts पर। यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस में एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर स्केल 1 की रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन आ चुकी है दोस्तों। इसमें आपकी डॉक्टर, एग्रीकल्चर स्पेशलिस्ट, इंजीनियर आदि और भी बहुत सारी वैकेंसियों पर आपकी भर्ती होनी है। तो चलिए देखते हैं इस पोस्ट के बारे में सभी डिटेल यहाँ पर, इसके syllabus, एग्जाम पैटर्न, योग्यता सभी जानकारी यहाँ पर देखेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल 100 पोस्ट हैं UIIC में, यानी कि United India Insurance Company Limited में। और इसके इंपॉर्टेंट डेट्स इस प्रकार हैं। एप्लीकेशन फॉर्म भरने की जो डेट है वह है 24 अगस्त 2023 से लेकर के 14 सितंबर 2023 तक। पेमेंट की जो लास्ट डेट होगी वह होगी 14 सितंबर 2023 और एग्जामिनेशन आपका अक्टूबर 2023 में कंडक्ट कराया जाएगा। जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आएगा हम शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आपको जरूर नोटिफाई कर देंगे। अतः चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। एप्लीकेशन फ़ी देख सकते हैं, जनरल, OBC, EWS candidate के लिए 1000 रुपये होंगी fees. SC, ST, physically handicapped और परमानेंट एम्प्लॉयज़ ऑफ कंपनी अगर कोई है तो उनकी 250 रुपये फीस होगी। पेमेंट आप ऑनलाइन कर सकते हैं, debit card, credit card, net banking के माध्यम से। ऑफलाइन पेमेंट करने की कोई भी व्यवस्था नहीं है तो ऑफलाइन पेमेंट नहीं हो पाएगी दोस्तों। यहाँ पर डिसिप्लिन वाइज वैकेंसी आप देख सकते हैं, कौन सी डिसिप्लिन में कितनी वैकेंसी है। जैसे कि देख सकते हैं लीगल स्पेशलिस्ट की 25 वैकेंसी है, अकाउंट्स फाइनेंस स्पेशलिस्ट की 24 वैकेंसी है, कंपनी सेक्रेटरीज की 3 वैकेंसी है, एक्चुअरीज की 3 वैकेंसी है और डॉक्टर्स की 20 वैकेंसी है दोस्तों। इंजीनियर्स में civil, automobile, mechanical, electrical and electronics, ECE, computer science, information technology और इंफॉर्मेशन साइंस की 22 टोटल वैकेंसी हो जाएगी। एग्रीकल्चरल स्पेशलिस्ट की 3 वैकेंसी है और टोटल आपकी 100 वैकेंसी हो जाएगी दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर आप वर्टिकल रिजर्वेशन देख सकते हैं। डॉक्टर की 20 वैकेंसी है, अदर वैकेंसीज 80 हैं। इनमें आप इस प्रकार देख सकते हैं SC की, जैसे डॉक्टर में SC की देख सकते हैं आप 2 वैकेंसी है, ST की 3 वैकेंसी है, OBC की 2 वैकेंसी है, EWS की 3 है और अनरिजर्व की 10 वैकेंसी है। तो टोटल 20 डॉक्टर की वैकेंसीज हो गई। अदर जो 80 वैकेंसीज है उसमें इस प्रकार है, SC की 12 है, ST की 3 वैकेंसी है, OBC की 13 है, EWS की 8 है, अनरिजर्व की 44 वैकेंसीज है। तो टोटल अदर वैकेंसीज आपकी 80 हो जाएंगी यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों। नेशनलिटी और सिटीजनशिप यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप यहाँ फॉर्म भर सकते हैं दोस्तों, मगर आपका पास होना चाहिए, आप इंडिया के सिटीजन हो तो भी भर सकते हैं फॉर्म, या फिर आप सब्जेक्ट ऑफ नेपाल या सब्जेक्ट ऑफ भूटान हो, या फिर आप तिब्बतन रिफ्यूजी हो जो इंडिया में 1 जनवरी 1962 से पहले आपके मतलब पेरेंट्स या फिर ग्रैंड पेरेंट्स आए हुए हों और इंडिया में परमानेंट सेटल हो चुके हों, या फिर आप कोई इंडियन ओरिजिन के पर्सन हैं जो माइग्रेट हुए हों Pakistan, Burma, Sri Lanka, East African country जैसे केन्या, युगांडा और United Republic of Tanzania, Zambia, Malawi आदि जो यहाँ कंट्रीज हैं, यहाँ वीडियो पॉज करके आराम से देख सकते हैं। यहाँ से आप माइग्रेट हुए हों और आपके पास गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जारी किया गया सर्टिफिकेट ऑफ एलिजिबिलिटी आपके पास सर्टिफिकेट हो तो आप यह फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं एलिजिबिलिटी से संबंधित डिटेल यहाँ पर हम देखेंगे दोस्तों। जैसे कि देख सकते हैं लीगल स्पेशलिस्ट की टोटल 25 वैकेंसी है। अब इसकी एलिजिबिलिटी डिटेल इस प्रकार है कि बैचलर डिग्री हो इन लॉ विद 60% मार्क्स, ठीक है। SC ST के लिए 55% मार्क्स होना ज़रूरी है किसी भी यूनिवर्सिटी से जो कि इंडिया में रिकॉग्नाइज्ड हो, ठीक है। या फिर आपके पास मास्टर डिग्री हो in law from a recognised university और any equivalent qualification recognised by such by central government, ठीक है। मास्टर डिग्री हो लॉ में या फिर कोई ऐसी डिग्री हो जो मास्टर डिग्री इन लॉ के बराबर हो और सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हो, ठीक है। और इसके साथ ही साथ 3 साल का एक्सपीरियंस हो एज अ प्रैक्टिसिंग लॉयर और 2 साल का एक्सपीरियंस चाहिए SC और ST candidates के लिए, ठीक है। और candidate must be registered with Bar Council of India, ठीक है। बार काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा रजिस्टर होने चाहिए कैंडिडेट्स। इसके अलावा यहाँ अकाउंट्स और फाइनेंस स्पेशलिस्ट की वैकेंसी के बारे में देखेंगे, 24 वैकेंसी है इसकी और एलिजिबिलिटी है कि आपके पास CA chartered accountant ICAI के द्वारा होना चाहिए या फिर कॉस्ट अकाउंटेंट ICWA के द्वारा होना चाहिए, या फिर आपके पास BCom हो विद 60% मार्क्स और SC ST category के लिए 55% मार्क्स हो, या फिर MCom हो फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी के द्वारा आपके पास, तो आप अकाउंट्स फाइनेंस स्पेशलिस्ट का फॉर्म भर सकते हैं UIIC में। कंपनी सेक्रेटरीज की 3 वैकेंसी है दोस्तों, देख सकते हैं। ग्रेजुएशन हो आपके पास किसी भी डिसिप्लिन में, मिनिमम 60% पासिंग मार्क हो जनरल के लिए, OBC candidate के लिए और 55% SC ST candidate के लिए। और candidate should have passed the final examination of the Institute of the Company Secretaries of India, ठीक है। जो ये UIIC company है ये कंपनी सेक्रेटरीज के लिए एक फाइनल एग्जामिनेशन कराती है, वो इस कैंडिडेट को पास होना चाहिए जो कंपनी सेक्रेटरीज के लिए फॉर्म भरना चाहता है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ देख सकते हैं एक्चुअरीज की 3 वैकेंसी है दोस्तों। इसके लिए एलिजिबिलिटी डिटेल इस प्रकार है, बैचलर डिग्री होनी चाहिए इन स्टैटिक्स, मैथमेटिक्स या फिर एक्चुअरियल साइंस में, या फिर और एनी अदर इक्विवेलेंट डिसिप्लिन में 60% मार्क्स आपका होना चाहिए, ठीक है। 55% मार्क्स आपका SC ST candidate के लिए है। या फिर आपके पास मास्टर डिग्री हो in statistics, mathematics, actuarial science या फिर कोई अदर डिसिप्लिन में आपके पास डिग्री होनी चाहिए जो इसके इक्विवेलेंट हो, ठीक है दोस्तों। डॉक्टर के लिए देख सकते हैं 20 वैकेंसी है। MBBS, BAMS, BHMS with 60% marks, SC ST candidate हैं तो 55% मार्क्स होना चाहिए आपके पास। और जो कैंडिडेट हैं must be registered with Indian Medical Association. Further the candidate should have finished internship under MBBS degree on और बिफोर 31 मार्च 2023, ठीक है। तो जो डॉक्टर के लिए अप्लाई करना चाहिए चाहते हैं MBBS, BMS या BHMS की डिग्री होनी चाहिए उनके पास 60% मार्क्स के साथ। SC ST candidate है तो 55% पासिंग मार्क्स के साथ। और जो कैंडिडेट हैं रजिस्टर होने चाहिए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के साथ, ठीक है। और कैंडिडेट अगर MBBS कर रहे हैं तो उनके पास जो इंटर्नशिप होती है वह 31 मार्च 2023 से पहले उनका कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है।
अभी यहाँ देख सकते हैं इंजीनियर्स सिविल ऑटोमोबाइल मैकेनिकल के लिए देख सकते हैं टोटल 22 वैकेंसी है। और एलिजिबिलिटी है दोस्तों बीटेक हो या फिर बीई हो in civil automobile mechanical engineering या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर ईसीई या फिर कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या फिर इंफॉर्मेशन साइंस में। इसमें 60% मार्क्स चाहिए अनरिजर्व के लिए, 55% SC ST के लिए। या फिर आपके पास एमटेक हो या फिर ME हो in civil automobile mechanical engineering electrical and electronics ECE computer science information technology and information science में, ठीक है। तो आप यह इंजीनियर के लिए जो फॉर्म है या भर्ती के लिए आप फॉर्म भर सकते हैं। अब यहाँ एग्रीकल्चरल स्पेशलिस्ट की देख सकते हैं 3 वैकेंसी है। बैचलर डिग्री होनी चाहिए इन एग्रीकल्चर में डिसिप्लिन में विद 60% पासिंग मार्क होना चाहिए अनरिजर्व के लिए, 55% SC ST OBC की SC ST के लिए 55% होना चाहिए। या फिर मास्टर डिग्री हो एग्रीकल्चर में आपके पास तो भी आप एग्रीकल्चर स्पेशलिस्ट का फॉर्म भर सकते हैं। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर एज लिमिट देख लेते हैं। 31 मार्च 2023 तक जो आपकी मिनिमम एज है 21 साल व मैक्सिमम एज 30 साल हो सकती है इन सभी पोस्टों के लिए। अभी एज रिलैक्सेशन के लिए आगे देखते हैं, हम देख सकते हैं SC ST अगर आप हैं तो 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा आपकी अपर एज लिमिट में। OBC candidate हैं तो 3 साल का मिलेगा एज रिलैक्सेशन। PWD हैं तो 10 साल का मिलेगा आपको एज रिलैक्सेशन। एक्स सर्विसमैन है, कमीशनड ऑफिसर हैं इंक्लूडिंग इमरजेंसी कमीशनड ऑफिसर यानी कि ECOs और short service commission officer SSCOs, तो आपको अपर एज लिमिट में 5 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। डिफेंस सर्विस पर्सनल है जो कि डिसेबल्ड हुए हों किसी वार या हॉस्पिटैलिटी के टाइम पे, तो 3 साल का आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर भी देख सकते हैं डिफेंस सर्विस के लिए 3 साल का एज रिलैक्सेशन है टोटल। विडोज़ हैं, डाइवोर्स्ड वुमेन है और वुमेन जो लीगली सेपरेटेड है फ्रॉम their husbands और दोबारा शादी नहीं हुई है तो 9 साल का एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा। अभी यहाँ देख सकते हैं ऑर्डिनरी पर्सन है जो कि Kashmir division of the state of Jammu Kashmir के रहने वाले हैं और 1/1/80 से लेकर 31/12/89 के बीच में उनका जो डिवीज़न वाला जो टाइम था उस समय का हो तो 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा आपको। और यहाँ पर देख सकते हैं existing confirmed employees of public sector general insurance companies, ठीक है, इंक्लूडिंग GIC और agriculture insurance companies of India limited में 8 साल का आपको रिलैक्सेशन मिलेगा अगर आप एम्प्लॉय हैं किसी भी पब्लिक सेक्टर इंश्योरेंस कंपनी के, ठीक है। अभी यहाँ सिलेक्शन प्रोसीजर देखेंगे दोस्तों, जो कैंडिडेट्स हैं उनको डॉक्टर के अलावा अदर जो कैंडिडेट होंगे उनका एक ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा और इंटरव्यू होगा। जो डॉक्टर्स हैं उनका सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू बेस पे उनका सिलेक्शन होएगा दोस्तों। अभी देख सकते हैं ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो डॉक्टर हैं उनके अलावा जो भी कैंडिडेट होंगे उनका ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, जिसमें आप देख सकते हैं सही क्वेश्चन आप जब देंगे तो आपको 1 नंबर मिलेगा और ऑब्जेक्टिव टाइप का आपका जो पेपर होगा वो कराया जाएगा।
और पेनल्टी होगा रॉन्ग आंसर्स के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं scores after applying penalty for wrong scores, ठीक है, रॉन्ग आंसर देने पर आपके पेनल्टी होगा, यानी कि 1.25 नंबर आपके डिडक्ट किए जाएंगे। अब देख सकते हैं जैसे आपका ऑनलाइन जो पेपर होगा उसका पैटर्न क्या होगा दोस्तों, देख सकते हैं रीजनिंग आपकी आएगी 25 नंबर की और 25 ही मार्क्स की होगी, और इंग्लिश लैंग्वेज भी 25 नंबर का होगा, 25 मार्क्स टोटल होंगे। मैथ्स और कंप्यूटर लिटरेसी 25 नंबर का होगा, 25 मार्क्स का। जनरल अवेयरनेस देख सकते हैं 25 नंबर 25 मार्क्स का। और एन एडिशनल टेस्ट होगा to assess technical and professional knowledge in relevant discipline. जो भी आप फॉर्म भरेंगे उससे उसका जो सब्जेक्ट होता है उससे संबंधित 50 क्वेश्चन होंगे जो कि 100 मार्क्स के होंगे। तो टोटल आपके 150 क्वेश्चन हो जाते हैं 200 मार्क्स के, और इसका जो टाइम होगा वह होगा 2 घंटे का। ठीक है दोस्तों, अभी यहाँ पर इमोलूमेंट्स एंड बेनिफिट्स यानी कि आपकी सैलरी देख सकते हैं दोस्तों। सैलरी बहुत ज़रूरी होती है किसी भी जॉब में। जो आपका बेसिक पे स्केल होगा वह 50,925 से लेकर यानी कि 2,500 रुपये से लेकर 85,925 यानी कि 2,710 आपका ग्रेड पे हो गया, और 9600 मतलब 96,765 यानी कि 50,925 से लेकर के 96,765 तक की आपकी जो सैलरी होगी वह हो सकती है। और इसके अलावा सैलरी के अलावा जो बेसिक सैलरी है इसके अलावा आपको ग्रेचुटी मिलेगी, LTS मिलेगा, मेडिकल बेनिफिट्स मिलेगा और परफॉर्मेंस लिंक इंसेंटिव मिलेगा यानी कि PLI, और नेशनल पेंशन स्कीम के तहत आपको जो एक्स्ट्रा एमोलूमेंट्स है वो भी मिलेंगे, और इसके साथ साथ लीज्ड एकोमोडेशन भी आपको मिलेगी। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हैं ग्रॉस पे आपका टोटल हो सकता है 88,000 रुपये पर मंथ तक का एट मेट्रोपॉलिटन सेंटर पे, यानी कि मेट्रोपॉलिटन जहाँ पे मेट्रो है, मेट्रो सिटीज़ में आपका 88,000 रुपये पर मंथ अप्रॉक्स आपका हो सकता है। ठीक है दोस्तों, अभी यहाँ पर आप वीडियो पॉज करके आराम से अपना एग्जाम सेंटर देख सकते हैं। दोस्तों यह कुछ ही स्टेट के एग्जाम सेंटर है जो यहाँ पर मैंने लगाए हैं। इसके अलावा हर एक राज्य में एग्जाम सेंटर्स आपके पड़ेंगे, तो आपको एग्जाम सेंटर की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होगी। दोस्तों यहाँ पर वीडियो पॉज करके आराम से देख सकते हैं। अगर आपको कुछ ना समझ में आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसके साथ साथ इस पोस्ट से संबंधित सभी जानकारी यहाँ कवर कर ली गई है। ऐसे ही 100% जेन्युइन अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, क्योंकि हम ऐसे ही 100% जेन्युइन अपडेट लाते रहते हैं। और इसके अलावा आप इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है @ankitji1432, या फिर आप @sarkari Naukri alert search कर कर भी आप इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। ये जो वीडियो है दोस्तों, इसकी जो PDF है अगर आपको चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे इसकी वीडियो आज पोस्ट, इसकी PDF जो है पोस्ट कर दी जाएगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल और जय हिंद।